Hello everyone, you are watching serial siyapaa, जहां पे मिलती है आपको आप ही के फेवरेट शो से जुड़ी जानकारी। आज रात के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि कांता स्माइल करेगी बरखा और वनराज को देखकर। यहाँ पर बरखा कहेगी वनराज से कि हमें बहुत केयरफुल रहना होगा। अंकुश समर और डिम्पल से कहते हैं कि चलो जाओ स्टेज पर आग लगा दो। समर पाखी को मिस करता है। डिम्पल सोचती है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि जब पाखी ने ये मोमेंट को स्पॉइल कर दिया तो तुम इतने ज़्यादा इमोशनल क्यों हो रहे हो। तभी यहाँ पर वो सोचेगी कि पाखी को अगर तुम्हारी फिक्र नहीं है, अगर उसको तुम्हारी टेंशन नहीं है तो तुम उसकी टेंशन क्यों कर रहे हो। तभी समर कहेगा कि मैं पाखी से लड़ता झगड़ता हूँ, लेकिन मैं उससे प्यार बहुत करता हूँ। मैंने कभी नहीं सोचा था कि पाखी मेरी शादी में नहीं होगी। anupama समर से कहती है तू चिंता मत कर, ज़रूर उसके ना होने की कोई ना कोई वजह ज़रूर होगी। और इधर वनराज उसकी बातों से अग्री करता है। इधर समर डिम्पल परफॉर्म करते हैं, शाहज बाकी के फंक्शंस को एंजॉय करते हैं। anupama तभी यहाँ पर समर और डिम्पल की नज़र उतारती है। anupama काव्या से कहती है कि चलो तुम भी डांस करो, लेकिन काव्या डांस करने से मना कर देती है। anupama काव्या से कहती है कि तुम परफॉर्म क्यों नहीं कर रही। तभी काव्या कहती है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम टेंशन मत लो। काव्या एंजॉय करती है, बैठे रहना ये ऐसा बोलती है। अंकुश यहाँ पर पारितोष और समर के साथ में परफॉर्म करता है। anupama बहुत अनईजी फील करती है अनुज और माया को साथ में देखकर। किंजल डिसाइड करती है कि अब वो स्टेज पर जाएगी। माया एक्साइटेड है डांस करने के लिए अनुज के साथ। शाहज और बाकी सभी लोग बैठ कर के काफ़ी ज़्यादा शॉकिंगली देखते हैं। माया अनुज को स्टेज पर खींच लाती है। anupama चुपचाप बैठी रहती है। बरखा सिग्नल करती है वनराज को। वनराज अनाउंस करता है कि अब यहाँ पर समर के पेरेंट्स को भी तो डांस करना चाहिए और वो anupama को इनवाइट करता है। अनुज स्टैंड स्टन। लीला यहाँ पर कहेगी anupama और वनराज तुम्हें ज़रूर परफॉर्म करना चाहिए। अनुज यहाँ पर पोएट्री पढ़ता है प्यार के ऊपर। अनुज, माया, anupama, वनराज सभी चारों परफॉर्म करते हैं। अनुज एक एक करके अपना पास्ट रिमेंबर करता है, कैसे उसने anupama के साथ में डांस परफॉर्मेंसेस दिए थे। बरखा अंकुश से कहती है कि हमें तो ये मोमेंट रिकॉर्ड करना चाहिए। अनुज anupama सपना देखते हैं कि वो दोनों एक दूसरे के साथ डांस कर रहे हैं और वो कहता है anupama से कि मुझे तुमसे सब कुछ बताना है। anupama अनुज से कहती है बोलो अनुज। तभी बैक टू रियलिटी में वो आ जाता है। अनुज डिसाइड करता है कि अब वो anupama को सारा सच बताएगा जो पिछले एक महीने से वो अपने अंदर छुपा कर रखा है। शहाज और कपाड़ियाज एक दूसरे के साथ डांस करते हैं। anupama यहाँ काव्या को ड्रैग कर लाती है डांस फ्लोर पर। काव्या वनराज को देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक में है। अनुज देखता है anupama को। काव्या यहाँ पर बहुत अनईजी फील करती है, इसलिए वो चली जाती है। anupama उसके पीछे जाती है। माया सोचती है कि ऐसा लग रहा है कि अनुज ने डिसाइड कर लिया है anupama को सब बताने का। anupama यहाँ पर समझ जाती है कि काव्या प्रेग्नेंट है। काव्या उसे हग करती है और काव्या को देखकर यहाँ पर anupama बहुत खुश होती है और कहती है कि क्या तुम डॉक्टर के पास गई। काव्या यहाँ पर शेयर करती है anupama से कि ये ये माँ बनने की खुशी मैं नहीं समझ पा रही हूँ, मैं कैसे दूँ। तभी वो कहती है कि मेरे पास तो कोई है भी नहीं जिसके साथ मैं माँ बनने की खुशी को शेयर कर पाऊँ। काव्या कहती है कि वनराज कभी भी इस बच्चे के बारे में कोई केयर नहीं करेगा, वो इस बच्चे को भी वैसे इग्नोर करेगा जैसे उसने मुझे किया। anupama तभी काव्या को कन्विंस करती है कि तुम्हें वनराज को ये सच बताना चाहिए। तभी वो कहती है कि मैं देखती हूँ। तभी anupama उसे सजेस्ट करती है कि ऐसे टाइम पर तुम्हें अकेला नहीं रहना चाहिए और काव्या यहाँ anupama से कहती है कि ठीक है, मैं वनराज से बात करूँगी। anupama यहाँ बेबी से बात करती है और कहती है कि सुनो छुटकू, तुम अपनी माँ को ज़्यादा परेशान मत करना, और वो काव्या और बेबी को ब्लेसिंग्स देती है। अनुज यहाँ पर वनराज और अनुज दोनों ही मिलकर anupama को ढूंढ रहे होते हैं और अनुज यहाँ देखता है कि anupama कहाँ है और यहीं हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड। उसके बाद कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स्ट रिपोर्ट में। ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।